Hello friends, welcome back to our YouTube channel Northeast vloggers. आज मैं आप सभी लोगों को problems of xl6 के बारे में डिस्कस करते हुए हमारे इस सेकंड एपिसोड में स्वागत करता हूं। आशा करता हूं कि जिस तरीके से आप लोगों ने फर्स्ट एपिसोड को लाइक किया है, उसी तरीके से आप लोग इस सेकंड एपिसोड को भी सराहेंगे। तो दोस्तों आइए आगे बढ़ते हैं और इस सेकंड एपिसोड के सहारे उन बाकी के पॉइंट्स के बारे में जानते हैं जो अगर इस गाड़ी के साथ सही रूप में आती तो शायद ये गाड़ी का मज़ा ही कुछ अलग होता। तो दोस्तों आइए आगे बढ़ते हैं और बाकी के बातों को जानते हैं। आइए अब आगे चलते हैं। और दसवां पॉइंट जो दोस्तों काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, मैं चाहता हूं कि इस चीज़ को आप लोगों के साथ शेयर करूं। शायद आप लोगों ने ये कभी ध्यान नहीं दिया होगा, लेकिन मुझे इस चीज़ की ज़रूरत काफ़ी महसूस हुई है। मैं चाहता हूं कि maruti वाले भी इस चीज़ में ध्यान दें और इस चीज़ का सुधार करें। देखिए ये जो xl6 है ये स्मार्ट हाइब्रिड कार है। इसमें स्मार्ट हाइब्रिड की फैसिलिटी मौजूद है, जिसके चलते आप कभी भी आइडलिंग स्टॉप वाला फैसिलिटी को ले सकते हैं, जिसके कारण यहाँ एक सेकेंड बैटरी लिथियम आयन की एक बैटरी दी गई है, जो यहाँ पैसेंजर रो के नीचे यहाँ इस पोजीशन पे रहती है ये, ठीक है। तो दोस्तों मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि ये जो बैटरी यहाँ दी गई है, कंपनी ने तो गाड़ी बना दी बहुत सुंदर तरीके से, बैटरी भी इन्होंने यहाँ दे दिया पैसेंजर सीट के नीचे, लेकिन इस बैटरी का कोई एक्स्ट्रा चार्जिंग पॉइंट इन्होंने नहीं दिया है। अगर कोई गाड़ी रख दे घर में बहुत दिन, बैटरी डाउन हो सकती है। सामने वाले बैटरी की तरह ये बैटरी भी खराब हो सकता है। हमें चाहिए था कि ज़रूरत के वक्त तो इस बैटरी को हम लोग बाहर से अलग चार्ज कर सकते थे, ताकि ये हमेशा फुल चार्ज रहता। हम लोग प्लग कर देते करंट पे, स्विच दे देते, ये चार्ज हो जाता। उस तरीके की एक फैसिलिटी वो इस बैटरी के साथ हमें एक फीचर के रूप में दे सकते थे कि भैया लिथियम आयन की एक बैटरी है जिसको आप चाहो तो एक्स्ट्रा करके करंट में लगा के भी चार्ज कर सकते हो। और दोस्तों आइए आगे बढ़ते हुए ग्यारहवीं बात मैं आपको बताना चाहूंगा जो मुझे इस गाड़ी में प्रॉब्लम के रूप में नजर आया, वो एक्चुअली इस इंफोटेनमेंट सिस्टम से जुड़ा हुआ है। ये जो इंफोटेनमेंट सिस्टम कंपनी ने दी है इस गाड़ी में, उस, उसमें दो तीन प्रॉब्लम है जो मुझे फील हुआ है, जो शायद आप लोगों को भी एहसास हुआ होगा। सबसे पहला, ये इंफोटेनमेंट सिस्टम स्लो है।
कम से कम 15 से 20 सेकंड लगता है इसे फुल्ली फंक्शनल होने के लिए। और दूसरी बात, जब भी ये इंफोटेनमेंट सिस्टम चालू होती है और उस वक्त क्या समय हो रहा है गाड़ी में, उसके अनुसार ये हमें good morning, good afternoon, good evening का वेलकम मैसेज देता है, जो एक्चुअली मेरे हिसाब से ये कितना टाइम में ये चालू होता है और कितने टाइम में कम इसके अंदर से वो मैसेज आती है बोलकर, voice message good morning good afternoon वाला, वो जो सेटिंग है वो कंपनी के तरफ से सही ढंग से नहीं मिलाया गया है, जिसके चलते जितने टाइम में ये इंफोटेनमेंट सिस्टम स्टार्ट होता है, कभी-कभी तो ये गुड मॉर्निंग फुल वॉइस में बोलता है, कभी-कभी तो गुड आफ्टरनून गुड मॉर्निंग सुनाई भी नहीं देता है।
एक्चुअली।
इंफोटेनमेंट सिस्टम के अंदर बनी हुई वेलकम मैसेज देने वाला जो प्रोसेस है वो अलाइन नहीं है इस इंफोटेनमेंट सिस्टम के थ्रू, जिसके चलते ये जब चालू होती है और इस उसको जब बोलना होता है उसमें फर्क होता है काफी। और जो तीसरा सबसे बड़ा पॉइंट मुझे इस इंफोटेनमेंट सिस्टम में लगा वो ये है कि इस गाड़ी में एक 360 डिग्री कैमरा फिट है, जिसके चलते ये देखिए आप इंफोटेनमेंट सिस्टम में मैंने गाड़ी को स्टार्ट करके रखा है, यहाँ पीछे से जब दबाऊं तो ये 360 डिग्री कैमरे का फीचर मुझे यहाँ दिखाई देता है। और ये जो 360 डिग्री फीचर जो का जो सिस्टम यहाँ इंफोटेनमेंट सिस्टम से डिस्प्ले होता है, ये हर वक्त होता है जब भी हम लोग गाड़ी को स्टार्ट करते हैं या फिर जब भी हम लोग गाड़ी को बैक करते हैं या बैक गियर लगाते हैं, तब ये चालू हो जाती है। लेकिन जब हम लोग गाड़ी को स्टार्ट करके आगे बढ़ना चाहते हैं या फिर बैक गियर से हटाकर एक नंबर गियर लगाकर हम लोग आगे जाना चाहते हैं, तो कम से कम 10-10 सेकंड तक ये व्यू दिखाते ही रहता है 360 डिग्री का, जिसके चलते कोई अगर टेलीफोन कॉल आपके वहां पे आ रहा है, कोई गाना आपके सिस्टम में चल रहा है, वो रिबाउंड होकर नए से फुल वॉइस में प्ले नहीं होता है, काफी समय लगता है। गाना तो खैर छोड़ दीजिए, नहीं सुनने से भी चलेगा ड्राइविंग में, लेकिन कोई इमरजेंसी फोन कॉल आप अगर अटेंड कर रहे हैं, उस वक्त आपने गाड़ी को बैक कर लिया, वापस गाड़ी को फ्रंट गियर लगाकर आप जाना चाहोगे तो उस कॉल का वॉइस इसमें फुल वॉइस फुल लेवल पर नहीं आती है, काफी समय लगता है। ये प्रॉब्लम है इस इंफोटेनमेंट सिस्टम का, जो कंपनी को चाहिए कि इस सिस्टम को उतना एक्सपर्ट तरीके से रीसेट करे कि हर एक छोटी-छोटी बातें जो मैं शेयर कर रहा हूं ये उसमें उन खामियों को दूर करके एक मजबूत बढ़िया इंफोटेनमेंट सिस्टम वो तैयार करे। और एक बात, इस इंफोटेनमेंट सिस्टम में मैंने देखा है कि अगर ये 10 सेकेंड 15 सेकेंड का टाइम ले रहा है अपने आप में रीसेट होकर वापस नए सिस्टम में इंक्लाइंड होने के लिए, तो अगर हम लोग थोड़ा सा हैंड ब्रेक खींच देते हैं ना तो वॉइस वापस आ जाती है। ये पता नहीं क्यों मुझे समझ में नहीं आया क्या सिस्टम है ये हैंड ब्रेक के साथ क्या रिलेशन है। ये जो इलेवेंथ प्रॉब्लम जो है ये एक्चुअली इलेवेंथ प्रॉब्लम नहीं है, इसके अंदर में ही कम से कम चार प्रॉब्लम है।
इंफोटेनमेंट सिस्टम स्लो है, बैक गियर लगाते हैं तो वो रीस्टार्ट होकर वो नॉर्मल प्रोसेस में नहीं दिखाता है, काफी समय लेता है। जो वेलकम मैसेज आता है वो अलाइंड नहीं है इसके सिस्टम के थ्रू, कभी फुल वॉइस में बोलता है तो कभी देरी से बोलता है। कहीं कोई कॉल आ गया, वो कॉल अगर आप किसी कारण से गाड़ी को बैक कर लेते हैं या कुछ कर लेते हैं तो वो कॉल डिस्कनेक्ट हो जाती है। और उससे भी बड़ी बात जो इस इंफोटेनमेंट सिस्टम का मुझे फील हुआ है वो ये कि ये इंफोटेनमेंट सिस्टम आपके मोबाइल फोन से कनेक्ट होता है एंड्रॉयड मोबाइल ऐप के सहारे, लेकिन पता नहीं क्यों ये एंड्रॉयड मोबाइल ऐप का कनेक्शन जितना बार भी आप चाहे पेयर कर लो, अक्सर किसी ना किसी कारण से, पता नहीं क्यों क्या कारण है, इसकी अंदरूनी क्या सिस्टम बनी हुई है, वो डिस्कनेक्ट हो जाती है। ये हर बार दिखाता है your phone is not connected, Android Auto का कनेक्शन छूट जाता है। ये पता नहीं मेरे साथ ही हो रहा है या आप लोगों के साथ में भी होता है, नहीं मालूम, लेकिन जहां तक मुझे ध्यान है ये भी एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम है। हर आए दिन या हर तीसरे दिन आपको एंड्रॉयड सिस्टम को कनेक्ट करना पड़ता है। ये सही नहीं है, ये एक्चुअली नहीं होना चाहिए। फैसिलिटीज जब कंपनी ने दी है तो मैं चाहता हूं कि इसमें अगर छोटी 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 जो भी खामियां हैं उसको दूर कर कर इस इंफोटेनमेंट सिस्टम को जिस तरीके से इन्होंने नया डिजाइन करके नया निकाला है, इसके छोटे छोटे चीजों को अलाइन कर कर एक बेहतरीन सिस्टम ये तैयार करें। अगर इसमें कुछ प्रॉब्लम है तो उसको करेक्ट करें। और दोस्तों इस इंफोटेनमेंट सिस्टम के सहारे मैं आपको बारहवां पॉइंट बताना चाहूंगा, जो एक्चुअली बारहवां नहीं होगा, इस इंफोटेनमेंट सिस्टम के अंदर की सारी problems को अगर मैं जोड़ लूं तो शायद पंद्रहवां या सत्रहवां प्रॉब्लम होगा। एनीवे सीरियली मैं आ रहा हूं तो इट्स अ ट्वेल्थ प्रॉब्लम। इस इंफोटेनमेंट सिस्टम के सहारे अगर मैं अपना लोकेशन पुट करता हूं तो सुजुकी कनेक्ट के थ्रू जो भी लोकेशन गूगल मैप में उभर कर आता है वो मेरे लोकेशन प्लेस से एक्चुअली एक्यूरेट मैच नहीं करता है। वो आसपास का कहीं का लोकेशन लेकर दिखाता रहता है। मेरा घर यहाँ है तो वो बताता है कि मेरा घर यहाँ है। गाड़ी अगर मैंने यहाँ पार्क की है तो वो मुझे हर बार दिखाता है कि यहाँ आपको पैदल जाकर गाड़ी तक पहुंचना है। ये चीजें गलत है। अब मैं जिस जगह का लोकेशन दे रहा हूं उस जगह का लोकेशन एक्चुअली दोबारा एडिट कर कर पुट करने के लिए इस इंफोटेनमेंट सिस्टम में कहीं कोई सुविधा नहीं दी गई है। अगर इंफोटेनमेंट सिस्टम और सुजुकी कनेक्ट का जो फीचर है वो अगर अलाइंड होकर आपका सही लोकेशन ले लेता है तो तो वाह वाह, लेकिन अगर सही लोकेशन नहीं लेता है तो आप इस सिस्टम के सहारे या फिर सुजुकी कनेक्ट के सिस्टम्स के सहारे आप अपने लोकेशन को रीसेट नहीं कर सकते, क्योंकि यहाँ कोई सुविधा ही नहीं दी गई है उस तरीके की। और दोस्तों आइए आगे बढ़ते हैं और मैं आप लोगों को बताना चाहूंगा थर्टींथ प्रॉब्लम इस गाड़ी में जो मुझे महसूस हुआ वो ये कि इसका जो ग्लोब बॉक्स है ये जो ग्लोब बॉक्स इसका है, ये काफी छोटा ग्लोब बॉक्स है। कंपनी इसको थोड़ा बड़ा साइज का ग्लोब बॉक्स दे सकता था, क्योंकि इस साइज की जितनी भी गाड़ियां आती है उन गाड़ियों में मैंने ग्लोब बॉक्स तो इससे काफी बड़े-बड़े देखे हैं, कहीं किसी गाड़ी में तो दो-दो भी देखा है। इसके दरवाजे तो बड़े हैं लेकिन अंदर में जगह छोटा है, बॉर्डर अंदर डाला गया है। दरवाजे तो बड़े हैं, उसके हिसाब से अगर बनाते तो बड़ा बनता, पता नहीं क्यों अंदर में उसको निचोड़ कर छोटा सा बना दिया है। जो साइड प्लेट से उसको पास लेके लगाया गया है, जो नहीं करना चाहिए था इनको। और दोस्तों अंततः एक मेन प्रॉब्लम जो ड्राइवर के रूप में मैं आप लोगों से शेयर करना चाहता हूं, जो फोर्टीन्थ इशू है एक्चुअली इस गाड़ी में, एक्चुअली ये इस गाड़ी का बोल के नहीं है, एनी व्हीकल जो इस तरीके की गाड़ियों में, जैसे कि इसमें खासकर व्हाइट लाइट्स दी गई है, एलईडी हेडलैम्प्स दिए गए हैं, उससे क्या होता है कि व्हाइट लाइट निकलता है बाहर, काफी खतरनाक है वो व्हाइट लाइट। मैं आपको इसलिए बताना चाह रहा हूं क्योंकि ये व्हाइट लाइट से तो आप सामने का जगह बहुत व्हाइट देखते हैं, लेकिन सामने से जब कोई गाड़ी आती है वो भी अगर व्हाइट लाइट वाली हुई ना, तो दोनों व्हाइट लाइट इस तरीके से मैच हो जाती है, आपको टर्निंग में एहसास ही नहीं होगा कि इधर से कोई गाड़ी आ रहा है और आप इधर से जा रहे हो, आपको फर्क महसूस ही नहीं होगा अंधेरे में, क्योंकि इसकी लाइट जो है वो आपकी लाइट के सामने दोनों बराबर होगी, दिखाई ही नहीं देता है, पता ही नहीं लगता कि सामने टर्निंग में कोई गाड़ी भी आ रही है।
क्योंकि रोज।
हम लोग रात में जब गाड़ी चलाते हैं, हम लोग लाइट्स के सहारे चलते हैं। येलो लाइट जो हमारी पहले गाड़ियों में होती थी, जिसे हम लोग चलाकर आदी बन चुके हैं, उस येलो लाइट में सबसे एक बड़ी खासियत क्या है, जितना भी लंबा हो ये वो येलो लाइट आपस में एक दूसरे से नहीं मिलते थे, जिसके चलते टर्निंग में जब भी आप मूव करते हैं, सामने से इधर से कोई गाड़ी आ रही है, उसका येलो लाइट आपको यहाँ टर्निंग पे दिखाई देता है कुछ इस तरीके से, जिससे आप यहाँ से आ रहे हैं तो आपको पता लग जाता है कि भैया सामने टर्निंग से कोई दूसरी गाड़ी आ रही है। आप सोच कर देखिएगा, अगर आप गाड़ी चलाते हुए टर्निंग में आपको ये चीज महसूस हुआ है कि नहीं हुआ है। मेरे हिसाब से जो भी यहाँ लाइट्स दी गई है, व्हाइट लाइट तो बहुत अच्छा है, काफी साफ दिखता है, लेकिन ये जो हेडलैम्प्स दिए गए हैं, ये हेडलैम्प शायद इनको येलो लाइट्स का देना चाहिए था, या फिर येलो लाइट्स नहीं होने के कारण टर्निंग में, ट्रेवलिंग में प्रॉब्लम होता है। कंपनी पता नहीं इसके लिए क्या सोच कर क्या निकालेगी, लेकिन मुझे तो ये फील हुआ दोस्तों, मैंने आपको बताया। तो दोस्तों इस वीडियो में जितना भी पॉइंट्स मैंने शेयर किया है, शायद हर एक पॉइंट्स आप लोगों के साथ मैच नहीं करता हो, या फिर आप लोगों को उन सारी पॉइंट्स में बताए गए चीजों की जरूरत महसूस अभी तक नहीं हुई हो, लेकिन ये बहुत जरूरी है। अगर ये 13, 14, 15 जो भी टोटल में है, ये चेंजेस इस गाड़ी में होता तो ये गाड़ी काफी अलग होती।
जो आदमी चौदह पंद्रह लाख रुपया देकर ये गाड़ी ऑन रोड प्राइस में खरीदता है, वो आदमी दस हजार या बीस हजार रुपया एक्स्ट्रा होने से भी देता। कंपनी को ये सोचनी चाहिए। ये छोटी छोटी चीजें जो मैंने बताई है इस वीडियो में, वो कंपनी को इसमें ऐड करनी चाहिए, ताकि ये जो गाड़ी कंपनी ने बनाई है, ये गाड़ी एक मस्त गाड़ी बने, कोई कमी ना रहे इस गाड़ी में, सामने वाला कोई बता ना पाए कि भैया हाँ आपकी गाड़ी में ये प्रॉब्लम है, क्योंकि उसके बोलने से पहले ही कंपनी दे रखी है, सब कुछ मौजूद है। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स पर कमेंट कर कर जरूर बताइएगा। और अगर आप लोगों में से कोई आज इस वीडियो में नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और हाँ, बेल बटन को प्रेस करना मत भूलिए, ताकि आप हमारे आने वाले हर नए वीडियो को बराबर पा सकें। धन्यवाद।